नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। रीवा जिले के मनगवा थाना अंतर्गत जरहा स्कूल के पास एक भीषण सड़क हादसा हुआ। हादसे में पति पत्नी की मौके पर मौत हो गई, जबकि भांजा गंभीर रूप से घायल है। सूत्रों की माने तो एक बाइक में सवार होकर तीन लोग नई गढ़ी से मनगवा की ओर आ रहे थे, तभी हाईवे में डंपर चालक ने ओवरटेक करते समय बाइक सवारों को रौंद दिया। एमपी बोर्ड रिजल्ट में फेल हुए बच्चों को पास होने का सरकार एक और मौका देगी। शिवराज सरकार और मध्य प्रदेश स्टेट ओपन स्कूल की रुक जाना नहीं योजना के जरिए इन बच्चों को पास होने का एक और मौका मिलेगा। हाल ही में बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट आए थे। इसमें फेल हुए छात्रों को राज्य सरकार की रुक जाना नहीं योजना से एक और मौका मिल रहा है। इसकी परीक्षा 4 जून से होगी, जिसके फॉर्म भरने की आखिरी तारीख 15 मई है। बता दें कि माध्यमिक शिक्षा मंडल में 29 मई को जारी हुए दसवीं और बारहवीं के परिणाम में चार दशमलव उनासी लाख विद्यार्थी फेल हुए हैं। पीथमपुर के सेक्टर दो स्थित chemical factory Tanishi organo chemical factory में आज सुबह भीषण आग लगी। इसमें महू सहित कई जगह के फायर ब्रिगेड ने आग बुझाने में मशक्कत की। फैक्ट्री को बड़ा नुकसान होने का अंदेशा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भोपाल से नई दिल्ली रवाना हुए, जहां वे निकायों में ओबीसी आरक्षण के संबंध में सॉलिसिटर जनरल के साथ बैठक कर चर्चा करेंगे। इस मुद्दे से संबंधित पहलुओं पर विस्तार से विचार विमर्श होगा। तेरह मई को मध्य प्रदेश स्टार्टअप पोर्टल का शुभारंभ प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी द्वारा किया जाएगा। प्रधानमंत्री जी की वर्चुअली उपस्थिति में साय साढ़े छः बजे ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर इंदौर में कार्यक्रम का शुभारंभ होगा। प्रधानमंत्री श्री मोदी कार्यक्रम को वर्चुअली संबोधित करेंगे। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए की ब्रांच मध्य प्रदेश में जल्द खुलने जा रही है। प्रदेश में एनआईए, सूफा और जेएमबी जैसे आतंकी संगठनों की गतिविधियों की जांच कर रही है। प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 45 नए केस आए हैं, वहीं 20 मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कुल एक्टिव केस 219, संक्रमण दर जीरो दशमलव अट्ठावन प्रतिशत और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव सत्तर प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।